दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ मैं आपके लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप फ्रेशर हो या स्टूडेंट हो या सिविल इंजीनियर नया नया ज्वाइन किया है। तो आज का टॉपिक हमारा कि लेवल कैसे उठाते हैं हम, एक दूसरा Bhurji क्या होती है, Bhurji मतलब एग Bhurji नहीं, इसमें Civil Engineering में दूसरी चीज़ है Bhurji, मैं आगे बताता हूँ। तीसरी बात, कैसे हम एक्सकवेशन करते हैं, मतलब Drawing के को कैसे छाप लेते हैं सामने। जैसे आप सामने देख रहे हो ये प्ला, प्लान Layout हो रहा है हमारा, तो ये प्रोसेस कैसे हो रहा है, मतलब कहाँ से रेफरेंस मिल रहा है, क्या चीज़ है, वो सब मैं आज आपको बताने वाला हूँ। मैं स्टार्टिंग में भी जैसे कहा काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, जो भी आपके दोस्त हैं, फ्रेंड हैं सिविल इंजीनियर, उनके साथ वीडियो शेयर करें। तो मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो। तो सबसे पहले देख लो आप Drawing, मतलब Drawing में क्या क्या दिया। देखो ये जो A B C D one two three, ये क्या है, हमारे ग्रिड हैं। तो ग्रिड हमें मतलब यही Drawing जो सामने आप देख रहे हो, यही Drawing आपको वहाँ site पे छापने के लिए क्या करना होता है, Bhurji बनानी होती है। मतलब ए बी सी जैसे इधर गोल बनाए हुए हैं ना, वैसे ही वहाँ स्टैचू जैसा बना देंगे। उसके बाद वहाँ से रेफरेंस लेते जाएंगे दूसरे कॉलम तक, जैसे छः मीटर, फिर छः metre, centre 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 line method बोल सकते हो। तो इसको करते कैसे हैं, थियोडोलाइट से ये पॉइंट ले लेंगे, एक कोई कॉर्न-, कॉर्नर दिया होगा बिल्डिंग का, वो कॉर्नर टोटल स्टेशन या उससे मार देंगे, उ-, उसके बाद उसकी डायमेंशन से हम आगे करते जाते हैं। जैसे ये थ्री फोर नंबर है, इसको हम साइड पे थ्री को भी छाप देंगे, फोर को भी, उसके बीच का हमें पता चलेगा छः मीटर है। चलो मैं साइड पे आपको एक बार दिखा देता हूँ कैसे होता है। सामने आप देख रहे हो एक लगा लो ये थ्री नंबर है और तीन मीटर पे यहाँ से हम दूसरी Bhurji बना लेंगे। देखो ये सेंटर इसमें छापा हुआ है, ठीक है, और ये ग्रिड सामने इसके सेंटर में ही कॉलम है, देख रहे हो। तो ये क्या होता है, क्योंकि ये सेंटर लाइन मेथड है तो ये Bhurji हमने छाप ली, मतलब इसको Bhurji बोलते हैं। सामने आप देख रहे हो स्टैचू ऐसा बनाया है और इससे दो तीन मीटर की दूरी पे ये वाला स्टैचू है। तो ये हो गया थ्री नंबर, ये हो गया फोर नंबर। वैसे ही हम करते आएंगे, वहाँ से यहाँ तक हमारा थ्री मीटर है, वैसे ही आगे हमारा फिर थ्री मीटर है, सिक्स मीटर है, जैसे जैसे Drawing में दिया रहेगा वैसे वैसे हम इसको बनाते रहेंगे। देखो यहाँ से लिखा हुआ है फोर मीटर इस तरफ ग्रिड है एक और फाइव मीटर इस तरफ ग्रिड है, जैसे फोर मीटर पे दूसरा ग्रिड है, ये थोड़ा मिट्टी में दब गया है, ये रहा। वैसे ही हर जगह वैसे जैसे प्लान पे आपको दिया होगा वैसे ही आपको site पे जाके Bhurji बना देनी होती है और उसके रेफरेंस से फिर मापी करनी होती है। अभी मैं बताता हूँ आपको लेवल की बात कि, अ, जो हमारा इन्वर्ट लेवल होता है वो कहाँ से लेते हैं। उसको हमें जो एरिया होगा, जो हमें क्लाइंट होगा, वो हमें दे देगा कि ये आपका टी ओ सी लेवल है, top of concrete level point three three zero plus, और आपका फुल ग्राउंड लेवल क्या है, ये जीरो जीरो। तो ये आपको लेवल प्रोवाइड किया जाता है क्लाइंट की तरफ से। तो ये प्रोसीजर होता है टोटल Bhurji लेवल। ये हमारे कमेंट में क्वेश्चन आया था तो उसको मैं क्लियर किया। Thank you.